Good morning to all of you and welcome back to my online classes. I am doctor Ashok Yadav. और बच्चों, आज हम उपस्थित हुए हैं एक इम्पॉर्टेंट नोटिफिकेशन लेकर उन अभ्यर्थियों के लिए जिन्होंने Uttar Pradesh joint entrance examination for B Ed 2022-22 के लिए उन्होंने एग्ज़ाम दिया था और उनका इस समय क्या चल रहा है बच्चों, counselling चल रहा है। तो आइए आज हम इस वीडियो के माध्यम से counselling शेड्यूल के विषय में बात करेंगे कि किस प्रकार से counselling प्रोसीजर चल रहा है, किस प्रकार से हम counselling कराएँ कि बहुत अच्छे से हमको अच्छा कॉलेज अलॉटमेंट हो जाए, अर्थात गवर्नमेंट कॉलेजेस के चांसेस ज़्यादा मिल जाएं। ठीक बच्चों, तो आइए इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कौन सी ऐसी चालाकी, कौन सी ऐसी चतुरता अपनाई जाए जिससे हमको एक अच्छा कॉलेज मिल जाए जहां पठन पाठन अच्छा होता है, साथ ही साथ फ़ी कम लगे। ठीक बच्चों, तो आइए हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं कैसे हम counselling कराएँ। ठीक बच्चों, तो जैसा कि बच्चों आपको पता है कि जो counselling का प्रोसीजर है ये कुल चार फेज़ में हो रहा है। Phase number one, phase two, phase three, phase four. इसके बाद बच्चों पूल counselling और लास्ट में डायरेक्ट counselling हो रहा है। तो ये सब शेड्यूल है बच्चों की counselling के जो शेड्यूल है, phase first, phase second, phase third, phase four, pool phase and direct phase. तो आज हम बात करेंगे इस वीडियो के माध्यम से सबसे पहले फर्स्ट फेज के लिए। तो बच्चों फर्स्ट फेज में जो स्टूडेंट प्रतिभाग कर रहे हैं वो रैंक नंबर एक से लेकर पचास हज़ार रैंक तक के अभ्यर्थी जो हैं फर्स्ट फेज में बुलाए जा रहे हैं। कितने बच्चों? रैंक नंबर वन से लेकर रैंक नंबर पचास हज़ार तक के बच्चों को फर्स्ट फेज में बुलाया जा रहा है, जिनका अच्छा मेरिट है। तो इस इस इसमें बच्चों जो फर्स्ट फेज है, फर्स्ट फेज में सबसे पहले क्या होता है, यहाँ आप देखेंगे तो जो counselling हो रहा है बच्चों, counselling के कुल कितने फेज हैं आप देखेंगे। यहाँ सबसे पहले दिन क्या होगा बच्चों, सबसे पहले रजिस्ट्रेशन है, इसके बाद चॉइस फिलिंग है, फिर अलॉटमेंट है, फिर सीट कंफर्मेशन है। तो चार फेजेस हैं बच्चों। चार फेजेस में क्या है, सबसे पहले आप रजिस्ट्रेशन कराएंगे, रजिस्ट्रेशन कराने के बाद आप कॉलेज चॉइस करेंगे, चॉइस फिलिंग होगा। इसके बाद बच्चों आपका सीट अलॉटमेंट होगा और जैसे सीट अलॉटमेंट हो जाता है वैसे आपका सीट कंफर्मेशन होगा। तो आइए हम सबको अलग अलग जानते हैं कि क्या प्रोसीजर होगा इन चारों को अपनाने के लिए, क्या क्या हमको करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बच्चों रजिस्ट्रेशन के लिए। तो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया सबसे पहले करनी होती है बच्चों। तो रजिस्ट्रेशन जो स्टार्ट हो रहा है, अर्थात सबसे पहले आप जाएंगे तो रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो रजिस्ट्रेशन के लिए जो डेट शुरू होता है बच्चों वो उन्नीस, बीस, इक्कीस और बाईस, चार दिन आपका रजिस्ट्रेशन डेट है। और इस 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 चार कार्य दिवस में आप किसी भी दिन रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। अर्थात रैंक नंबर एक से लेकर रैंक नंबर पचास तक के अभ्यर्थी, पचास हज़ार तक के अभ्यर्थी जो हैं वो इन चार कार्य दिवस में उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस नवंबर तक अपना क्या करते हैं, रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। बाय the way बच्चे, जिस बच्चे ने उन्नीस तारीख को रजिस्ट्रेशन कराया है तो उसके चौबीस घंटे बाद उनका चॉइस फिलिंग स्टार्ट हो जाता है। तो जिस बच्चे ने उन्नीस तारीख को रजिस्ट्रेशन कराया है वो बीस तारीख से लेकर, अर्थात चाहे वो बीस को चॉइस फिलिंग करे, चाहे इक्कीस को चॉइस फिलिंग करे, चाहे बाईस को चॉइस फिलिंग करे, या तेईस को भी वो अपना चॉइस फिलिंग कर सकता है। ठीक बच्चों, तो इस प्रकार से जिस दिन आप counselling कराएं, रजिस्ट्रेशन कराएंगे उसी के 24 घंटे बाद आप चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। तो ये चॉइस फिलिंग आपका कब तक चलेगा, आप कर सकते हैं 20, 21, 22 और 23 तक चॉइस फिलिंग आप कर सकते हैं। लेकिन 23 तारीख के बाद आप चॉइस फिलिंग नहीं कर सकते, ठीक बच्चों। तो आपका चॉइस फिलिंग केवल कब से शुरू होगा, अगर आप 19 को कराते हैं तो आपका चॉइस फिलिंग 20 को होता है, 20 को आप कराते हैं तो आपका चॉइस फिलिंग 21 को होता है, 21 को कराते हैं तो 22 को होता है, 22 को कराते हैं तो 23 को चॉइस फिलिंग आप कर सकते हैं, अर्थात रजिस्ट्रेशन के 24 घंटे बाद। अब अगर आपका चॉइस फिलिंग हो गया, अब इसी चॉइस फिलिंग में क्या करना बच्चों, आपका चॉइस फिलिंग जब आप रजिस्ट्रेशन करते हैं, रजिस्ट्रेशन के दिन ही आपको टोटल पाँच हज़ार रुपये, कितना बच्चों, अब ध्यान ली-, लिख लीजिए, इसको रिमार्क कर लीजिए, पाँच हज़ार रुपये आपको टोटल counselling फ़ी जमा करना पड़ेगा, पाँच हज़ार रुपये counselling फ़ी, जबकि सात सौ पचास रुपये आपको रजिस्ट्रेशन शुल्क जमा करना पड़ेगा। कितना बच्चों, तो पाँच हज़ार रुपये आपका counselling फ़ी होगा, जबकि सात सौ पचास रुपये आपका रजिस्ट्रेशन फ़ी होगा। तो टोटल जो पैसा जमा हो रहा है बच्चों पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपया। और ये जो रुपए हैं बच्चों, ये आप चाहे डेबिट कार्ड के द्वारा या आप क्रेडिट कार्ड के द्वारा या आप किसी माध्यम से ऑनलाइन ये पैसा आप जमा कर सकते हैं, ठीक बच्चों। चूँकि ये ऑनलाइन, ऑनलाइन counselling है तो ऑनलाइन counselling के द्वारा आप किसी भी किसी भी मोड में पैसा आप जमा कर सकते हैं, ठीक बच्चों, या आप ट्रांजैक्शन भी कर सकते हैं। तो ये सब प्रोसीजर है। तो आपको टोटल पाँच, पाँच हज़ार रुपये counselling फ़ीस, जबकि सात सौ पचास रुपये आपको रजिस्ट्रेशन शुल्क जमा करना पड़ेगा। अगर आपने रजिस्ट्रेशन शुल्क और counselling फ़ीस जमा कर दिया है तो तेईस तारीख तक आपका चॉइस फिलिंग हो जाता है, और चॉइस फिलिंग होने के बाद आपका सीट अलॉटमेंट हो जाता है। कई तारीख को सीट अलॉटमेंट होना है बच्चों, चौबीस तारीख को। तो चौबीस के डेट में आपका सीट अलॉटमेंट हो जाएगा। तो क्योंकि आपका पैसा जमा हो गया, आपका रजिस्ट्रेशन हो गया, ठीक बच्चों, चॉइस फिलिंग हो गया, तो इस प्रकार से आपका सीट अलॉटमेंट माना जाता है, ठीक बच्चों। अब देखिए, अगर अब, अब यहाँ चौबीस तारीख तक आपका सीट अलॉटमेंट हो गया। अब देखिए आपका आगे का हम प्रोसीजर बताते हैं। सीट अलॉटमेंट होने के बाद पच्चीस, छब्बीस और सत्ताईस, चार दिन, सॉरी तीन दिन, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, तीन दिन के डेट में आपका सीट कंफर्मेशन होगा। क्या होगा बच्चों, सीट कंफर्मेशन होगा। लेकिन इस सीट कंफर्मेशन के लिए आपके पास क्राइटेरिया है, आपके पास शर्त रखा जाता है क्या कि इसी बीच में आपको टोटल शुल्क जमा करना पड़ेगा, ट्यूशन फी जो कॉलेज का फी होता है, क्योंकि ये तो पाँच हज़ार रुपये, पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये आपका registration fees as well as the counselling fees है। पाँच हज़ार रुपये जो आपका counselling फ़ीस है बच्चों, ये कॉशन मनी के रूप में जमा होता है, ठीक बच्चों, एक प्रकार का डिपॉजिट मनी होता है। इस डिपॉजिट मनी में अगर आप मान लीजिए गवर्नमेंट सीट आपको मिल जाता है, तो गवर्नमेंट सीट का जो गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता है, तो गवर्नमेंट कॉलेज का सपोज that आपका गवर्नमेंट कॉलेज में चूँकि फीस बहुत कम होता है, मान लीजिए गवर्नमेंट कॉलेज का फीस तीन हज़ार रुपये है, तो तीन हज़ार रुपये जो आपका फीस होगा, तो इसमें से तीन हज़ार रुपये में क्या होगा बच्चों, जो आपने पाँच हज़ार रुपये counselling फ़ीस जमा किया है उसी में से तीन हज़ार फीस डिडक्ट हो जाएगा, काट लिया जाएगा। शेष जो पैसा बचेगा बच्चों दो हज़ार रुपये आपको वापस कर दिया जाएगा। अगर मान लीजिए प्राइवेट कॉलेज आपको मिलता है तो आपने तो केवल पाँच हज़ार रुपये जमा किया counselling फ़ीस के लिए, और जबकि प्राइवेट फीस तो आपका ज़्यादा होता है, प्राइवेट फ़ीस कितना जमा करना पड़ेगा? इक्यावन हज़ार दो सौ पचास रुपये। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा बच्चों, अगर आपका सीट कंफर्मेशन होना है, सीट कंफर्म कराना है, अब बाय the way आपको प्राइवेट कॉलेज मिलता है, गवर्नमेंट सीट नहीं मिल पाता है, तो आपको टोटल इक्यावन हज़ार दो सौ पचास रुपये जमा करना पड़ेगा। अगर आप इक्यावन हज़ार दो सौ पचास रुपये टोटल फीस, ट्यूशन फीस जमा कर देते हैं तो आपका सीट कंफर्म माना जाएगा। क्या होगा बच्चों? आपका सीट कंफर्म माना जाएगा। और ये किस डेट में कंफर्म हो रहा है? उन पच्चीस, छब्बीस और सत्ताईस, अर्थात twenty five, twenty six and twenty seven के डेट में आपका सीट कंफर्मेशन हो जाएगा। तो इस प्रकार से बच्चों आप ए, ए, बिल्कुल राउंड फिगर समझिए। मैंने बताया कि इस फर्स्ट फेज के लिए जो counselling हो रहा है वो counselling सबसे पहले 19, 20, 21, 22 के डेट में आपका रजिस्ट्रेशन होगा। रजिस्ट्रेशन जिस दिन आप कराएंगे उसके 24 घंटे बाद आपका चॉइस फिलिंग होगा। अगर आपका चॉइस फिलिंग हो जाता है तो चॉइस फिलिंग का डेट बच्चों आपका 20, 21, 22 और 23 दिन, 23 तारीख तक, 23 नवंबर तक आपका चॉइस फिलिंग होगा। अब अगर आपका चॉइस फिलिंग हो जाता है तो 24 तारीख को बच्चों आपका सीट अलॉटमेंट हो जाएगा। इसी चॉइस फिलिंग तक अर्थात 19, 20, 21, 22 और 23 तक आपको पाँच हज़ार रुपये counselling फीस और सात सौ पचास रुपये रजिस्ट्रेशन फीस जमा करना पड़ेगा। अगर आप इतना पैसा जमा कर देते हैं तो 24 तारीख आपका सीट अलॉटमेंट हो जाएगा। और जब सीट अलॉटमेंट हो जाता है तो बच्चों फिर आपको 25, 26 और 27 के डेट में आपको कॉलेज का अर्थात जो, जो आपको अलॉटमेंट, जो आपने चॉइस फिलिंग किया था, जो आपने कॉलेज का चॉइस किया था, उस, उस कॉलेज में अगर आपको कोई कॉलेज आवंटित हो जाता है तो वहाँ के लिए आपका सीट कंफर्म होगा। अर्थात वो सीट कंफर्मेशन करने के लिए पहले वहाँ का फ़ी देखा जाएगा, जितना फ़ी रहेगा उतना फ़ी आपको यहाँ डिपॉजिट करना पड़ेगा 25, 26, 27 के डेट में। अगर आप फ़ी जमा कर देते हैं तो बच्चों मैं बता दूं सरकारी कॉलेज के लिए फ़ी जो है पाँच सौ रुपये से लेकर तीन हज़ार रुपये तक है, बहुत कम फीस होता है। अर्थात पाँच, पाँच सौ रुपये से लेकर तीन हज़ार, पच्चीस सौ, दो हज़ार जैसा कॉलेज है वैसा फ़ी है। लेकिन प्राइवेट कॉलेज के लिए बच्चों गवर्नमेंट द्वारा निर्धारित एक निश्चित फीस है, जिसका फीस का जो, जो, जो फीस है बच्चों वो इक्यावन हज़ार दो सौ पचास रुपये है। बाय the way आपको सरकारी अगर सीट मिलता है तो आपके पाँच हज़ार रुपये में से तीन हज़ार रुपये डिडक्ट करके शेष पैसा वापस कर दिया जाएगा। अगर आपको प्राइवेट कॉलेज मिलता है तो आपको टोटल इक्यावन हज़ार दो सौ पचास रुपये जमा करना पड़ेगा, तभी आपका सीट कंफर्मेशन होगा। ये तो रहा फर्स्ट फेज की बात। अब आइए हम देखते हैं सेकेंड फेज में। अगर मान लीजिए सेकेंड फेज में counselling होना है तो सेकेंड फेज में वो अभ्यर्थी आएंगे जिनका रैंक पचास हज़ार एक से लेकर एक लाख चालीस हज़ार तक आ रहा है। कितना बच्चों? पचास हज़ार से ले पचास हज़ार एक से लेकर कितना तक बच्चों? पचास हज़ार एक से लेकर एक लाख चालीस हज़ार तक। कितना बच्चों? पचास हज़ार से लेकर एक हज़ार चालीस, एक लाख चालीस हज़ार रैंक तक के जो अभ्यर्थी आएंगे, प्लस जो फर्स्ट फेज में छूटे हुए अभ्यर्थी हैं, आप इसको रिमार्क कर लेंगे। सेकंड फेज में जो बच्चे आएंगे वो पचास हज़ार एक से लेकर एक लाख चालीस हज़ार रैंक तक के अभ्यर्थी, साथ में और कौन आएंगे बच्चों? फर्स्ट फेज में जो बच्चे छूट गए हैं, जिन्होंने अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कराया फर्स्ट फेज में, उनको भी सेकंड फेज में मौका दिया जाएगा। ठीक बच्चों।
तो ये बच्चे आएंगे। अब इनके लिए रजिस्ट्रेशन कब से शुरू हो रहा है? इनके लिए रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसीजर है बच्चों आप यहाँ देखेंगे, इनका रजिस्ट्रेशन हो रहा है चौबीस तारीख को। ठीक बच्चों, तो देखिए चौबीस तारीख को इनका रजिस्ट्रेशन हो रहा है, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस और सत्ताईस को रजिस्ट्रेशन हो रहा है। और इसी रजिस्ट्रेशन में आप देख रहे हैं, अगर चौबीस को उन्होंने रजिस्ट्रेशन कराया तो पच्चीस को उनका चॉइस फिलिंग हो जाएगा, पच्चीस को कराए हैं तो छब्बीस को चॉइस फिलिंग हो जाए, छब्बीस को कराएंगे सत्ताईस को, अर्थात इन्हीं चार कार्य दिवस में किसी भी समय वो अपना चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। अगर पहले दिन नहीं जा रहे हैं तो दूसरे दिन जाएंगे तो भी हो जाएगा। ठीक बच्चों, तो अब चार दिन यहाँ इनका भी रजिस्ट्रेशन हो गया। तो इस प्रकार से अगर हम देखें तो चौबीस को रजिस्ट्रेशन हो गया तो पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस तारीख तक इनका चॉइस फिलिंग चलता रहेगा। अब जब अट्ठाईस को इनका चॉइस फिलिंग हो जाएगा तो सेम प्रोसीजर यहाँ भी वही होगा कि इनको पाँच हज़ार रुपये का counselling फीस और सात सौ पचास रुपये रजिस्ट्रेशन फीस जमा करना पड़ेगा। अगर ये जमा कर देते हैं तो उनतीस तारीख को इनका भी सीट अलॉटमेंट हो जाता है। ठीक बच्चों, और जैसे सीट अलॉटमेंट हो जाएगा वैसे जो कॉलेज इनको आवंटित कर दिया जाता है, जो अलॉटमेंट हो जाएगा उसके लिए फ़ी निर्धारित किया जाएगा, अर्थात फ़ी वहाँ रहेगा, क्योंकि जो आप जिस कॉलेज के लिए डालेंगे उसका फ़ी आपके सामने दिया। हम एक नेक्स्ट वीडियोस बनाएंगे बच्चों, उसमें हम टोटल कॉलेज का अर्थात यूनिवर्सिटी वाइज हम सबका फ़ी डिटेल्स आपको देंगे, ये भी बताएंगे कौन से एडेड कॉलेज हैं, कौन से गवर्नमेंट प्राइवेट कॉलेजेस हैं, सबका लिस्ट हम आपको दे देंगे। ठीक बच्चों, तो नेक्स्ट वीडियोस में बनाएंगे क्योंकि इस वीडियो में बहुत लंबा हो जाएगा बच्चों, इस वीडियो में संभव नहीं हो पाएगा, नेक्स्ट वीडियो हम आपके इसके लिए बना देंगे। तो जिस प्रकार से आप देख रहे हैं कि अगर मान लीजिए अट्ठाईस तारीख को सीट अलॉट, उनतीस तारीख को सीट अलॉटमेंट हो जाता है तो thirty November, first December and second December तक ये सीट का कंफर्मेशन हो जाएगा। उनको क्या करना बच्चों, इस सीट कंफर्मेशन जैसे सीट अलॉटमेंट हो जाता है तो उनको वहाँ अगर मान लीजिए सरकारी कॉलेज है तो सरकारी फीस जो रहेगा, अर्थात मैंने बताया कि लमसम जो है पाँच पाँच सौ से लेकर तीन हज़ार तक के फ़ी गवर्नमेंट में है, और प्राइवेट में अगर आपको मिलता है तो टोटल इक्यावन हज़ार दो सौ पचास रुपये जमा करना पड़ेगा। और ये इक्यावन हज़ार दो सौ पचास रुपये आपको कब जमा करना पड़ेगा, तीस नवंबर, first December, second December and second December तक। तो इस प्रकार से आपको इतने तीन दिन के अंदर में आपको ये पैसा जमा करना पड़ेगा। अगर आप पैसा जमा कर देते हैं, अगर आपका गवर्नमेंट में होता है तो गवर्नमेंट शुल्क जमा करना पड़ेगा, अगर प्राइवेट में होता है तो प्राइवेट शुल्क जमा करना पड़ेगा। अगर आप शुल्क जमा कर देते हैं तो आपका सीट कन्फर्म माना जाएगा। ठीक बच्चों, और वहीं लॉक कर दिया जाएगा कि ये सीट आपका कन्फर्म हो गया। जब तक आप फीस नहीं जमा करेंगे, ट्यूशन फी नहीं जमा करेंगे, कॉलेज फी नहीं जमा करेंगे, तब तक आपका सीट कन्फर्म नहीं होता है, अर्थात वो कैंसिल भी हो सकता है। ठीक बच्चों, तो ये तो रहा सेकेंड राउंड के लिए, अर्थात सेकेंड फेज के लिए। अब आइए बात करते हैं थर्ड फेज के लिए। तो थर्ड फेज में कौन आएंगे बच्चों? थर्ड फेज में वो स्टूडेंट आएंगे जिनका रैंक एक लाख चालीस हज़ार एक से लेकर दो लाख चालीस हज़ार तक के, अर्थात एक लाख चालीस हज़ार एक रैंक से लेकर दो लाख चालीस रैंक तक के जो अभ्यर्थी होंगे वो थर्ड फेज में आएंगे। साथ ही साथ छूटे हुए जो फर्स्ट फेज और सेकेंड फेज में जो छूटे हुए अभ्यर्थी हैं वो भी इसमें प्रतिभाग कर सकते हैं। ठीक बच्चों, तो आइए इनको हम देखते हैं कि इनका रजिस्ट्रेशन कब से शुरू हो रहा है। तो इनका रजिस्ट्रेशन जो शुरू हो रहा है बच्चों वो उनतीस नवंबर, तीस नवंबर, फर्स्ट एंड सेकेंड दिसंबर तक हो रहा है, अर्थात चार दिन इनका भी रजिस्ट्रेशन चलेगा। इन्हीं चार रजिस्ट्रेशन के कार्य दिवस में ही वो तीस फर्स्ट एंड सेकेंड तक वो चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। ठीक बच्चों, अर्थात रजिस्ट्रेशन चार दिन हो रहा है, उनतीस तीस फर्स्ट एंड सेकेंड तक, जबकि चॉइस फिलिंग जो चल रहा है बच्चों ये भी चार दिन चल रहा है, अर्थात ये थर्टी तीस नवंबर, फर्स्ट दिसंबर, सेकेंड दिसंबर और थर्ड दिसंबर तक चॉइस फिलिंग चलेगा। ठीक बच्चों, अब इसी चॉइस फिलिंग में प्रोसीजर वही है, पाँच हज़ार रुपये इनको रजिस्ट्रेशन फीस जमा करना पड़ेगा, जबकि सात सौ पचास सॉरी पाँच हज़ार रुपये counselling फीस जमा करना पड़ेगा, जबकि सात सौ पचास रुपये रजिस्ट्रेशन फीस जमा करना पड़ेगा। अगर ये शुल्क जमा हो जाता है बच्चों तो फोर्थ दिसंबर को इनका सीट अलॉटमेंट हो जाता है। ठीक बच्चों, तो सीट अलॉट हो जाएगा, अर्थात जो जिस सीट के लिए वो अपना चॉइस डाले हैं उनमें से रैंक के आधार पर उनको जो अप्रोप्रिएट अर्थात जो रैंक जहाँ तक पहुँचेगा उनको वो एक सीट अलॉट कर दिया जाएगा। और जैसे सीट अलॉट कर दिया जाता है बच्चों, वैसे कॉलेज का शुल्क यहाँ भी जमा करना पड़ेगा। अगर गवर्नमेंट शुल्क है तो गवर्नमेंट शुल्क, अगर प्राइवेट है तो प्राइवेट। अगर जमा कर देते हैं तो इनका सीट कन्फर्म कब होगा बच्चों, फिफ्थ सिक्स्थ एंड सेवेंथ दिसंबर तक, अर्थात fifth sixth and second December seventh दिसंबर तक इनका क्या होता है, सीट कन्फर्मेशन माना जाता है। ठीक बच्चों, इसी प्रकार से अगर आप अब देखेंगे कि अब फोर्थ फेज के लिए, फोर्थ फेज के लिए जो counselling हो रहा है ये हो रहा है रैंक नंबर दो लाख चालीस हज़ार एक से लेकर एंड तक, अर्थात जितने रैंक तक बुलाए गए हैं। ठीक बच्चों, दो लाख चालीस हज़ार एक से लेकर टिल एंड तक, और साथ ही साथ first phase phase first, phase second और फर्स्ट फेज थर्ड में छूटे हुए जो अभ्यर्थी हैं वो भी फोर्थ फेज में प्रतिभाग कर सकते हैं। और इनका रजिस्ट्रेशन जो शुरू हो रहा है बच्चों, इनका रजिस्ट्रेशन शुरू हो रहा है fourth, fifth, sixth and seventh तक। Fourth, fifth, sixth and seventh दिसंबर तक इनका रजिस्ट्रेशन हो सकता है और रजिस्ट्रेशन कराने के 24 घंटे बाद वो चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। इस प्रकार से चॉइस फिलिंग जो चल रहा है वो फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवेंथ और एट्थ दिसंबर तक चल रहा है। ठीक बच्चों, पाँच, छः, सात और आठ दिसंबर तक इनका चॉइस फिलिंग होगा और फिर देखेंगे कि नौ दिसंबर को इनका सीट अलॉटमेंट हो जाएगा। और फिर इसी सीट अलॉटमेंट पर इनको भी क्या करना पड़ेगा बच्चों, पाँच हज़ार रुपये counselling फीस और सात सौ पचास रुपये रजिस्ट्रेशन फीस जमा करना पड़ेगा। साथ ही साथ अब देखेंगे तो दस, ग्यारह और बारह दिसंबर तक इनका सीट क्या हो जाएगा, कंफर्म माना जाएगा तब जब ये अपना कॉलेज फी जमा करेंगे। अगर गवर्नमेंट फी सीट अलाट हुआ है तो गवर्नमेंट फीस, अगर प्राइवेट सीट अलाट होता है तो उसके लिए इनको इक्यावन हज़ार दो सौ पचास रुपये अगर जमा कर देते हैं तो इनका सीट क्या होता है बच्चों, कन्फर्म माना जाता है। इसके बाद बच्चों छूटे हुए अभ्यर्थी जो है वो पुल counselling में जाएंगे। किस में जाएंगे बच्चों, पुल counselling में जाएंगे। जिन्होंने एंट्रेंस एग्जाम दिया है उनका रैंक बहुत कम है। ठीक बच्चों, जो रैंक में नहीं आ पा रहे हैं छूटे हुए अभ्यर्थी, अर्थात वो वो बच्चे जो जिन्होंने केवल क्या एग्ज़ाम दे दिया है तो वो पुल counselling में जाएंगे। और इसके बाद बच्चों आ, आ, बहुत कम रैंक वाले, और इसके बाद लास्ट में जो है बच्चों वो अभ्यर्थी जिन्होंने केवल एग्ज़ाम में बैठा है, अर्थात वो फॉर्म डाल दिए और एग्ज़ाम में बैठे हुए हैं, उनका डायरेक्ट एडमिशन होगा कॉलेज के तरफ से, तो वो आएंगे बच्चों लास्ट में। ठीक बच्चों, तो इस प्रकार से counselling प्रोसीजर चलेगा। तो आप इसको उम्मीद है बच्चों आप इसको बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। अगर किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम हो रहा हो बच्चों आपके लिए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लगे लिखें और किसी प्रकार की कोई सहायता आपको चाहिए, ठीक बच्चों, तो वो कमेंट बॉक्स में लिखें तो हम ज़रूर है कि आपका सहायता करेंगे। अगले नेक्स्ट वीडियोस में बच्चों हम आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लिस्ट जारी करेंगे, जिसमें हम आपको बताएंगे कितने गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं और इन यूनिवर्सिटी वाइज कि आपके जितने यूनिवर्सिटीज़ उत्तर प्रदेश के हैं, हमारे गवर्नमेंट उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट में हैं, तो उनके जितने एडेड कॉलेज हैं बीएड के लिए वो भी बताएंगे। लास्ट में हम प्राइवेट कॉलेज जिनका बहुत ही अच्छा रेपुटेशन है बच्चों, उनका लिस्ट हम जारी करेंगे। ठीक है बच्चों, तो आपकी सुविधा के लिए हम वीडियो बनाते रहेंगे। अगर आपने बच्चों अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लें, इसको लाइक करें, अपने यार दोस्तों में शेयर करें, जिससे उनका भी जो प्रॉब्लम है बच्चों, उनका प्रॉब्लम का समाधान हो सके। तो बच्चों हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में और नेक्स्ट लिस्ट के साथ। तब तक के लिए बच्चों धन्यवाद।